अलो दोस्तों नमस्कार, study portal में आप सबका स्वागत है, मैं आपका साथी और guide डॉक्टर वीजेर दोस्तों, जैसे ही कल 28 जनवरी 2019 को KVS ने PRT और TGT का रजल्ट जारी किया है सिरफ return test का, यानि कह सकते हैं, interview के लिए sort listed candidate की list जारी किया है तब से बच्चों के अंदर एक अलग सा जनून है, किसका selection होगा, किसका नहीं होगा, competition कितना tough होगा, क्या पढ़ा जाए, ये बहुत सी चीजें घूम रही है और दूसरा, इसके आधार पर आप लोग कितनी तयारी कर सकते हैं कि आपका selection सोरक्षित हो जाए, ये आपके उपर मैटर करेगा मुकाबला बहुत जबरदस्त है दोस्तों, क्योंकि 1 by 6 का ratio है, जितनी सीटें हैं, उससे 6 गुना से भी ज्यादा candidate का return pass करवाया गया है और अगर इतना जबरदस competition है, तो इसका मतलब आप लोगों को तयार हो जाना चाहिए, क्योंकि हर 5 बच्चे के बाद 1 को सफलता मिलेगी, यानि हर 6 बच्चों में 5 को निरासा और 1 को आसा हाथ लगेगी और ऐसा competition अगर है, और competition भी सिरफ interview पे है, return पे होता तो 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 बात बन जाती, सिरफ interview पे है, आपकी skill पे, आपकी तैयारी पे, आपकी हादिर जवाबी पे, आपकी IQ के उपर और आपकी मेहनत के उपर ये competition होने वाला है जानिये कैसे ले सकते हैं, selection फिर आप, cutoff is shocking for all, cutoff है, दोस्तों जैसे ही ये result डाला गया, तो वैसे ही लोग पूछने लगे कि cutoff का है, KVS ने अबकी बार TGT और PRT की cutoff ना डाल कर भी बच्चों को सदमे में डाल दिया था, तो आज हम बात करेंगे कि TGT English वाले बच्चे किस तरीके से बेहतर करते हैं, कितने सीटे हैं, कितने candidate लेने हैं, क्या-क्या किस-किस category में क्या रहेगा, वो भी एक बार देख लेते हैं, दोस्तों किसी भी competition exam की तयारी कर रहे हैं, कि AVS, NVS, ASTAT, CETAT, UPTAT, DSSB, SSC, Banking, NDIA या CDS, UPSC, APCS, आप घर बैठे तयारी कर सकते ह हैं, 844-7410-108 के उपर WhatsApp करें, या फिर call करें, आप लोगों के older घर पर पहुंचेंगे, complete printing और handwritten notes के रूप में, शुरुवात करते हैं, TGT English के अंदर, English shortlisted candidate की बात करेंगे, तो 1844 हैं, जितने बच्चों ने TGT English के लिए KVS का पेपर दिया था, उनमें से 1844 बच्चों को return में पास करके shortlist किया गया है, इंट्रिव्यो के लिए, सीटें कितनी हैं, 270, यानि 270 बच्चे लेने हैं, और shortlist किये गए हैं 1844, यानि सीटें हैं 270, और इंट्रिव्यो के लिए बुलाया जाएगा 1844 को, ये ratio आप लोगों को 6 गुणा से ज़्यादा नजर नहीं आता है, यानि हर 6 बच्चे जब इंट्र रखा जाएगा और 5 को निकाला जाएगा, फिर अगले 6 आएंगे, उनमें से 1 को रखा जाएगा, 5 को निकाला जाएगा, अब आप देखिए, आप लोग कोन से में काउंट होना चाहते हैं, उस 1 में या फिर उन 5 में, क्योंकि ये सिधी सी बात है, जब 2 गुना, 2 गुना, 3 गुना तक इंट्रिवू के लिए बच्चे होते हैं, वहाँ थोड़ी सी उमीद जादा होती है, कि थोड़ी मेंनत कर लूगा, बात बन जाएगी, सामने वाले को साइद ना आए, लेकिन यहां सारे के सारे बच्चे इंटेलिजेंट है, सब मेंनत कर रहे हैं, रिटन करके स आफ लाइन जोइन कर लेजिए, यह हम लोग सिरफ यूटूब वालों को मैं कभी नहीं बोलता है, क्योंकि जो आने हैं, वैसे एड से वो तो बच्चे आने हैं मार्केट से, लेकिन सिरफ यूटूब वालों को हमारा ऐसा कोई उदेश से नहीं है, क्योंकि सीधी सी बात है हम लोग जो कोचिंग करवाते हैं क्लासिज के अंदर, वो भी तो हमें यूटूब पे डालनी होती है, कोई भी अगर कितनी भी अच्छी कोचिंग दिलाए, अगर वो यूटूब पे है, तो उसको यूटूब पे डालनी ही पड़ेगी, च्योंकि वहाँ से भी उसको तारों वीडियो यूटूब पे अजी पड़ी हैं, जो एक से एक जबरदस्त इंट्रिव्यू की हैं, आपको अलग कुछ नहीं करना पड़ेगा, टोटल पोस्ट के बाद थोड़ा देख लेते हैं, जैनल की सीटे 137 हैं, OBC की 72 हैं, SC की 40 हैं, और ST की 21 हैं, और इसलिए ये competition और tough हो रहा है, तो दोस्तों जिन साथियों का TGT English का इंट्रिव्यू होना है, जो सरुट लिष्टेड हुए हैं, उनको एक बार तो congratulations और आने वाले समय के लिए आप लोगों को best of luck, क्योंकि आपके पास time कम है, इस selected से time के अंदर आप क्या कर सकते हैं, पहले बार बार आप लोगों का कहा जाता है, कि आप लोग interview के लिए कमरे में जब घुसेंगे, और उस कमरे से interview देके बाहर निकलेंगे, इस सारी format के है, कैसे उनसे बात करनी है, कैसे उनसे निकलना है, कैसे उनसे जवालों के जवाब देने है, वो आपको बोले कि आप कुछ पूसना चाते हैं, तो आपने क्या पूसना है, क्या आपने कमिया बतानी है, क्या आपने अपने merit बतानी है, कैसे आपका वायोडाटा होगा, कितन आप तयारी करके जाएंगे और आप लोग interview को face कितने होसले के साथ करेंगे शिरफ ये चीजें होती है इसके अलावा कुछ नहीं होता है या तो आप लोगों को कोई 3-4 घंटे में बता दे या आप लोगों को एक महिने तक कोई इसी चीज के लिए लेके बैठा रहे क्योंकि अंदर से जब आप लोग practice करेंगे ना तो वो आपके अंदर से आएगी आम तोर पर होगा क्या कहीं पर जाएं भी गे तो वो दो टेबल लगा करके चार बच्चों को बुला देंगे फिर आपको बुला लेंगे फिर दूसरे को बुला देंगे ऐसा कुछ नहीं होता है अगर return में number अच्छे आए हैं interview अच्छा करेंगे तो निकल जाएगा return में अगर कम भी हैं interview बहुत अच्छा करेंगे तो भी निकल जाएगा लेकिन return के घमंडे में रह करके interview को खराब करोगे तो first जाओगे ये सीधी और साफ बात होती है और दोस्तो interview conducted होगा आप लोगों का Mumbai के अंदर TGT English वालों का interview Mumbai के अंदर होगा सभी साथियों को Mumbai के अंदर जाना होगा और जो भी आप लोगों का letter आएगा interview का उसके ओपर जग है और सब कुछ आ जाएगा timing वगारा सब उन लोगों ने दे रखी है तो इसलिए यही कहना चाहूंगा कि TGT English वालों के ratio जो होना चाहते है निकलने वालों में या फिर selection वालों में यह आपके उपर depend है यही चीज़ अगर मैं बाद में बोलता selection के बाद तो आप बोलते सर पहले क्यों नहीं बताया इसलिए यह चीज़ आप लोगों को पहले बताई जा रही है तो इसलिए तैयारी कीजिए लगे रह होगी कि मैंने दर्म जरूर लाएगी धन्यवाद सुब काम